हाय गाइस तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे आप अपना रिज्यूमे बहुत अच्छा बना सकते हो। लाइक आप फ्रेशर हो, ठीक है? और आप चाहते हो कि आपका जॉब जल्दी से लग जाए, फटाक से लग जाए, यूँ लग जाए तो आप क्या कर सकते हो अपने रिज्यूमे में ऐसा? तो रिज्यूमे में दो चार चीज़ें होती हैं। मैं आपको अपना रिज्यूमे दिखाता हूँ, जब मैं बिगिनर था, ठीक है? वैसे कोई ख़ास डिफरेंस है नहीं बट फिर भी let me show you so I think I have in my downloads okay. So Mukund, where is Mukund? Okay. So ये आपको रिज्यूमे दिख रहा होगा, ठीक है, ये स्क्रीन पे। सो, सबसे पहले आपके पास अगर एक बढ़िया सा प्रोफेशनल फ़ोटो है जो काफ़ी अट्रैक्ट करता है एचआर को, अगर खासकर फीमेल एचआर है तो, अगर आपका मतलब एक थोड़ा सा होता है ना इमोशनल, थोड़ा सा आपको मिलता है, पॉइंट्स मिलता है, तो ये वो चीज़ है। उसके बाद आप अपना नाम दीजिए, address, short address with pin code, okay. So कितने कई बार क्या होता है ना कि मान लो आप किसी स्टार्टअप में हो और अगर स्टार्टअप को लगता है कि ये बंदा नियर बाई रहता है तो उसको थोड़ा सा one percent two percent preference ज़्यादा मिलता है, ठीक है। आपके पास जितने भी फ़ोन नंबर्स हैं आप प्रोवाइड करो, बट वो रीचेबल होने चाहिए। एंड जो आपका प्रोफेशनल ईमेल आईडी है वो आप दो वहाँ पे। फिर लिंक्डइन पे अगर आप हो तो लिंक्डइन मेंशन करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। उसके बाद प्रोफेशनल समरी हो गया इधर, ठीक है। प्रोफेशनल समरी में आपने अभी तक क्या क्या किया है या क्या क्या कर सकते हो, वो कैसे कंपनी के लिए हेल्पफुल होगा, वो देना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ना कि मेरा ऑब्जेक्टिव ये है वो है, ये सब फलाना टाइम करना नहीं देना है, ठीक है। आपने क्या अचीव किया है, ठीक है, आप क्या कंपनी के लिए कर सकते हो जो उस कंपनी के लिए बेनिफिशियल होगा, बस उतना ही, ठीक है। That's it, nothing else. And skill, आप यहाँ पे स्किल दे सकते हो, इधर स्किल दे दो। स्किल में आपको मेंशन करना है जो आपका प्राइमरी है ना, जैसे प्राइमरी जो भी आप लैंग्वेज जानते हो, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानते हो, स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज जानते हो, तो सबसे पहले उसको मेंशन करो। और कितना एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस मतलब अगर आपने इंटर्नशिप वगैरह किया है तो उसका मेंशन कर दो कि आपने किया है, और रिमार्क्स में डालो कि उस वो जो जैसे आप जावा जानते हो, ठीक है, तो जावा में आपने कोई फ्रेमवर्क किया है, जैसे स्प्रिंग बूट हो गया, स्ट्रट्स हो गया, माई सिक्वल है तो माई सिक्वल में आपने कितना किया है, कौन कौन से क्वेरीज आते हैं, जैसे ज्वाइंस वगैरह आते हैं, तो वो सब रिमार्क्स को आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो मेरा एंगुलर है, एंगुलर में मेरा नंबर ऑफ ईयर एक्सपीरियंस ज़्यादा है, तो मैं इस तरीके से मेंशन करता हूँ कि मुझे ये लाइब्रेरी आते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मेंशन कर सकते हो। जैसे पाइथन आता है तो अगर पाइथन में कोई फ्रेमवर्क आता है तो सब चीज़ को आप हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है।
वर्क हिस्ट्री, वर्क हिस्ट्री क्योंकि आप फ्रेशर हो तो अपना इंटर्नशिप का इधर दे सकते हो। इंटर्नशिप में अगर आपको कोई अवार्ड मिला है तो वो मेंशन कर सकते हो। कौन कौन से मॉड्यूल्स पे काम किया है वो आप दिखा सकते हो इधर, ठीक है। ऐप के बारे में जो भी आपने मॉड्यूल्स ऐप वगैरह बनाए हैं उसका पूरा फुल डिटेल्स अट्रैक्टिव थोड़ा सा बना लो। अगर आपको अपने कंटेंट लिखने में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप एआई पे जाके, मतलब चैट जीपीटी पे जाके डायरेक्टली आप बोलो कि आपने ये काम किया है, ये आपका टेक्निकल था, और वो पूरा का पूरा कंटेंट बना के आपको दे देगा, आपके रोल्स वगैरह सब कुछ अच्छे से लिख के दे देगा, तो आप वो प्रेफर कर सकते हो। इसके बाद वर्क हिस्ट्री के बाद एजुकेशन मेंशन करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आप एजुकेशन सबसे पहले अपने यूनिवर्सिटी कॉलेज का नाम मेंशन कीजिए, आपने कौन सा डिग्री लिया है वो मेंशन कीजिए, plus percentage is very important, percentage and session, session मतलब कब से कब आपने किया है ये, ठीक है। Course syllabus is very important, तो एचआर को पता चलेगा कि आपने हाँ ये सब्जेक्ट्स किया है, तो अगर आप फ्रेशर भी हो तो आप इस पर काम कर सकते हो, तो वो दे सकते हो आप। कोई रैंक, कोई अवार्ड्स वगैरह मिला है कॉलेज में तो वो मेंशन कर सकते हो। एंड लास्टली आपका एडिशनल इन्फॉर्मेशन, आपको ये नहीं लिखना है कि आपको क्रिकेट खेलने में बहुत अच्छा लगता है, तो एचआर को इससे कोई मतलब है ही नहीं, ठीक है। तो ये सब बहुत चीज़, ये सब चीज़ें पुरानी हो गई, तो आपको ये सब चीज़ मेंशन नहीं करना है, ठीक है। सो ये शॉर्ट वीडियो था, अगर आपको और भी कुछ चाहिए इस रिलेटेड कोई क्वेरीज है तो आप क्या कर सकते हो, आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हो, मैं उस क्वेरी को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। So thank you for watching.